बिहार के लोगों को जल्दी एक और हाइवे मिलने वाला है बता दे कि बिहार में स्टेट हाइवे के निर्मान को लेकर हरी जंडी मिल चुकी है बिहार में 275 किलो मीटर लंबे हाइवे को कड़ी 2680 करोड रूपेर के लागत से तयार किया जाएगा संबंधित अधिकारियों के अनुसार इस हाइवे का निर्मान 2024 तक पूरा किया जाने का लक्ष रखा गया है वहें फिल्हाल इस हाइवे की निर्मान प्रक्रिया का काम सुरू कर दिया गया है इसके साथ ही ADB के द्वारा इन सरको के निर्मान के लिए रिन की सहमती भी दी जा चुकी है बताते चले कि कुछ S.H. के निर्मान के लिए टेंडर निकाला जाएगा और उसके माध्यम से ही एजेंसी का चर्ण किया जाएगा इसके साथ ही कुछ ऐसे भी S.H. हैं जिसके लिए जमीन अधिग्रहन का काम किया जा रहा है और इन सभी S.H. में तीन S.H. का निर्मान कारे सुरू भी किया जा चुका है बता दे कि राजे में सभी साथ SHK निर्मान से 9 जिलों को इसका सीधा लाब मिलेगा इसे लोगों को आवा गमन में काफी शुवधा मिलेगी जिन 9 जिलों को SHK निर्मान से सुवधा मिलेगी उनमें पस्चिम चंपारन, कटिहार, पुर्णिया, किसन गंच, खगरिया, सहरशा, नवादा, औरंगाबाद और बांका जिले सामिल है सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार पस्चिम चंपारन जिले में बेतिया से नरकटिया गंस तक करीब SH-105 का निर्मान किया जाएगा जिसके लंबाई 35.7 किलो मीटर होगी इसमें करीब 317.25 करोड रुपे की लागत खर्च होने की संभावना है जानकारी के लिए बता दे किसके निर्मान को लेकर एजनसी के चर्ण की प्रक्रिया आंतिम चर्ण में है वहीं SH-59 का निर्मान कर्टिहार से बलरामपूर तक करीब 62.8 किलो मीटर लंबाई में किया जाएगा इसके निर्मान में करीब 602.69 करोड रुपे की लागत लगाई जाएगी इसके साथ ये SH-92 बायसी बहादुर गंज डिखल बैंक का निर्मान में करीब 602.24 करोड रुपे की लागत से बनाई जाएगी इसकी कुल लंबाई 65.35 किलो मीटर निर्धारीत की गई है बता दे कि इसके निर्मान से इसका सीधा लाप, पुर्णी और किसंगन जिले के लोगों को मिल सकेगा इसके साथ ये SH95 मानसी सहर सा हर्दी, चोगारा सरक का निर्मान खगडी और सहर स जिले में बनाया जाएगा इसे बनाने में करीब 670 करोड रुपे की लागत लगाई जा रही है और ये सरक 28 किलो मीटर लंबा होगा SH95 में सरक का निर्मान कारे सुरू किया जा चुका है साथ ही SH103 मांजवे से गोविंदपूर सरक का निर्मान नवादा जिले में करीब 211.69 करोड रुपे की लागत से करीब 46 किलो मीटर की लंबाई में सुरू हुआ है वहीं SH101 सरक को बनाने में करीब 184.91 करोड की लागत लग रही है जिसके लंबाई करीब 32.47 किलो मीटर निर्धारित की गई है इस सरक का निर्मान अंबा से मदनपूर तक और अंगाबाद जिले में किया जाएगा